यहाँ पे इतनी भारी संख्या में आए हुए सभी भाइयों, बहनों, माताओं, बुजुर्गों, बच्चों, आप सबको नमस्कार, आप सबको प्रणाम। आप सबको, दिल्ली के लोगों को बहुत बहुत बधाई कि आज एक सौ बावन नए मोहल्ला क्लिनिक पूरी दिल्ली में बनके तैयार हो गए। उनका उद्घाटन है, आज से वो सारे मोहल्ला क्लिनिक शुरू हो गए। एक मोहल्ला क्लिनिक का हम लोग यहाँ पे उद्घाटन करके आ रहे हैं और एक सौ बावन मोहल्ला क्लिनिक्स का यहाँ से एक साथ उद्घाटन किया है। पूरी दिल्ली में जगह-जगह आज उसी इलाके के एमएलए, काउंसलर, सांसद सब मिलके अपने-अपने इलाके के मोहल्ला क्लिनिक्स का उद्घाटन कर रहे हैं। 2015 में पहला मोहल्ला क्लिनिक बना था। एक नया-नया एक्सपेरिमेंट था कि हम लोगों ने सोचा कि दिल्ली में बड़े अस्पतालों की तो कमी नहीं है, all India medical, GB Pant, LNJP, GTB, Safdarjung, इस तरह के बड़े-बड़े अस्पताल तो बहुत सारे हैं, लेकिन थोड़ी सी खांसी जुकाम हो जाए, बुखार हो जाए और सीधे इतने बड़े अस्पताल में जाता आदमी, उसकी वजह से वहाँ पे भीड़ बहुत रहा करती थी। तो अगर घर के पास में छोटे-छोटे क्लिनिक खुल जाएं तो जनता को सुविधा होगी, इतनी दूर नहीं जाना पड़ेगा, घर के पड़ोस में दवाई मिल जाएगी, डॉक्टर मिल जाएगा और उन बड़े-बड़े अस्पतालों के अंदर भीड़ कम हो जाएगी। तो पहला मोहल्ला क्लिनिक पीतमपुरा की झुग्गियों में बनाया था। वो मोहल्ला क्लिनिक बहुत ही सफल रहा। उसके बाद हम लोगों ने सोचा था कि और पूरी दिल्ली के अंदर खूब सारे मोहल्ला क्लिनिक बनाएंगे। पहले 150 मोहल्ला क्लिनिक तो बन गए, उसके बाद काफ़ी सारी अड़चने आ गई, बहुत सारी अड़चने आ गई। जैसा भी जैन साहब ने बताया, साल दो साल तक फाइलें रुकी रही सारी। उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया और फिर तेजी पकड़ी इस काम ने। आज पूरी दिल्ली में 450 मोहल्ला क्लिनिक बन गए और, और भी खूब सारे बन रहे हैं। बड़ी जल्दी अगले 3-4 महीने के अंदर मैं उम्मीद करता हूं 800 से 1000 के करीब मोहल्ला क्लिनिक पूरी दिल्ली में बनके चालू हो जाएंगे। जैसा भी जैन साहब ने बताया कि इतने बड़े स्तर के ऊपर स्वास्थ्य सेवाओं का विस्तार, एक्सपेंशन पूरी दुनिया में कहीं नहीं देखा गया किसी भी शहर के अंदर। एक साथ 150 मोहल्ला क्लिनिक बन रहे हैं, 5 साल में 450 मोहल्ला क्लिनिक बन रहे हैं और इसके साथ साथ खूब सारे पॉलीक्लिनिक बन रहे हैं, इतने बड़े बड़े हॉस्पिटल बन रहे हैं। अभी जैसे इन्होंने बनाया, बताया, पूरी दिल्ली में इस टाइम केवल मोहल्ला क्लिनिक ही नहीं बन रहे, बड़े बड़े अस्पताल भी बहुत बड़े स्तर के ऊपर पूरी दिल्ली में बड़े बड़े अस्पताल बनाए जा रहे हैं। 70 साल में पुरानी सरकारों ने सबने मिलके दस हजार बेड के अस्पताल बनाए थे, सरकारी अस्पताल दस हजार बेड के। पिछले पांच साल के अंदर और अब जो बनने जा रहे हैं, जिन जिन जिनका शिलान्यास हो गया है, पंद्रह हजार नए बेड बन के तैयार हो रहे हैं पूरी दिल्ली के अंदर। <coughs> तो पिछले पांच साल में जो मोहल्ला क्लिनिक बने उनमें दो करोड़ लोगों ने इलाज करा लिया अभी तक, दो करोड़ लोगों ने। और दिल्ली में पहले जितने सरकारी अस्पताल थे दिल्ली सरकार के, उसमें हर साल तीन करोड़ लोग इलाज कराया करते थे। लेकिन जब से अपनी सरकार आई है, सारा इलाज मुफ्त कर दिया, दवाइयां मुफ्त कर दी, टेस्ट मुफ्त कर दिए, ऑपरेशन मुफ्त कर दिए, और अस्पतालों का हुलिया भी बदला, अस्पताल भी अच्छे कर दिए, साफ सफाई अच्छी कर दी, अंदर अस्पताल भी अच्छे कर दिए। उसकी वजह से पहले हर साल तीन करोड़ लोग इलाज कराते थे, अब दिल्ली सरकार के अस्पतालों में हर साल छह करोड़ लोग इलाज कराते हैं, छह करोड़ लोग। पूरे देश में जहां एक तरफ सरकारी अस्पतालों को बंद किया जा रहा है, पूरे देश में दूसरे राज्यों में जहां एक तरफ सरकारी डिस्पेंसरियों का बुरा हाल है, अंदर घुस जाओ दीवारें टूटी पड़ी रहती हैं, डॉक्टर आते नहीं हैं, वहां दूसरी तरफ दिल्ली के अंदर नए नए अस्पताल बन रहे हैं, नए नए मोहल्ला क्लिनिक बन रहे हैं, एयर कंडीशन्ड हॉस्पिटल बन रहे हैं, और लोग कम होने की बजाय डबल हो गई है लोगों के जाने की। इसका मतलब लोगों का विश्वास सरकारी सेवाओं की तरफ ज्यादा बढ़ा है। अभी ये जो मोहल्ला क्लिनिक बना है, ये आसपास हम देख रहे हैं सारी कोठियां हैं। कोठी वाले तो बड़े बड़े अस्पतालों में जाते हैं, फोर्टिस में जाते हैं, मैक्स में जाते हैं, वो सरकारी डिस्पेंसरी में इलाज कराने क्यों आएंगे? तो मैं आपको बताता हूं, मैं अभी दो साल पहले ग्रेटर कैलाश गया था। ग्रेटर कैलाश की आरडब्ल्यूए ने बुलाया था। ग्रेटर कैलाश में तो खूब अमीर अमीर लोग रहते हैं। आरडब्ल्यूए वालों ने जब मेरे को मेरे भाषण के पहले उन्होंने अपनी डिमांड रखी, सर ये करा दो, ये करा दो, ये करा दो। उसमें उन्होंने डिमांड रखी जी एक मोहल्ला क्लिनिक बनवा दो। मैंने कहा ग्रेटर कैलाश वाले मोहल्ला क्लिनिक क्यों मांग रहे हैं? मोहल्ला क्लिनिक तो सरकारी डिस्पेंसरी होती है, आप लोग सरकारी डिस्पेंसरी का क्या करोगे? बोले नहीं जी हमने देखा है मोहल्ला क्लिनिक बड़ा अच्छा है, एक मोहल्ला क्लिनिक बनवा दो।
हमने दो मोहल्ला क्लिनिक बनवा दिए वहां पे। अभी थोड़े दिन पहले वहां से गुजर रहा था, मैंने सोचा देखते हैं कैसा चल रहा है मोहल्ला क्लिनिक। मैं बिना बताए वहां पे घुस गया। कई सारी महिलाएं, अमीर अमीर परिवारों की महिलाएं वहां बैठी हुई थी। उनसे मैंने पूछा, मैंने कहा आप यहां क्यों आए हो? कहते जी पड़ोस में है और बहुत अच्छा इलाज होता है यहां पे। अमीर घरों के लोग सरकारी स्कूलों के अंदर अपने बच्चों के एडमिशन करा रहे हैं। अमीर घरों के लोग सरकारी अस्पताल और सरकारी मोहल्ला क्लिनिक के अंदर अपना इलाज करा रहे हैं। इससे बड़ा सर्टिफिकेट नहीं हो सकता कि सरकार अच्छा काम कर रही है। अगर हम ऐसा कुछ बना देते जहां पे सब कुछ फ्री है लेकिन क्वालिटी बहुत ही घटिया है, तो गरीब तो आ जाता, हो सकता है बेचारे की मजबूरी थी। अमीर आदमी मिडिल क्लास वाला नहीं आता, वो फिर अपना बड़े बड़े अस्पतालों में जाते हैं। लेकिन आज जब दिल्ली सरकार के स्कूल और अस्पतालों के अंदर अमीर लोग, मिडिल क्लास के लोग, कल मैं एक स्कूल में गया था, कल मेगा पीटीएम थी स्कूल की, सारे दिल्ली सरकार के सारे स्कूलों में पीटीएम थी। मैं भी एक सरकारी स्कूल में चला गया बच्चों से मिलने, पेरेंट्स से मिलने के लिए। वहां पे खूब सारे पेरेंट्स इकट्ठे हो गए। वहां एक आदमी ने मेरे को बताया, बोला जी मैं सुप्रीम कोर्ट में एडवोकेट हूं, मेरे दो बच्चे प्राइवेट स्कूल में पढ़ा करते थे, बीस हजार रुपए महीने का खर्चा आता था। बोला मैं पे कर सकता हूं, मेरी हैसियत है। मैंने अपने दोनों बच्चों को प्राइवेट स्कूल से निकाल के सरकारी स्कूल में एडमिट कराया क्योंकि आपका स्कूल बड़ा अच्छा है। इससे बड़ा सर्टिफिकेट हमें कोई नहीं मिल सकता। अभी जैन साहब ने बताया Guinness book of world record में आएगा, Limca book of world record में आएगा। मेरी Limca book of world record तो आप ही लोग हो। जिस दिन आप, आप खुश हो तो मैं भी खुश हूं, आप खुश हो तो मेरा तो हो गया Guinness book of world record. उससे बड़ा रिकॉर्ड मेरे को, उससे बड़ा रिकॉर्ड मेरे को नहीं चाहिए। तो पिछले पांच साल में ऐसे ऐसे अद्भुत काम हुए हैं दिल्ली के अंदर, शिक्षा में, स्वास्थ्य में, सड़कें सुधर रही हैं, पानी की पाइपलाइन बदल रही हैं, पानी की पाइपलाइन घर घर में पानी जा रहा है, सीवर की पाइपलाइन डल रही हैं, महिलाओं का सफर फ्री हो गया, बिजली 24 घंटे आ गई, बिजली फ्री आने लग <coughs> बिजली फ्री मिल रही है। इतने सारे काम हुए हैं। मैं मन में सोच रहा था 70 साल में क्यों नहीं हुए? अगर 5 साल में इतने काम हो सकते थे तो 70 साल में भी हो सकते थे। इसका मतलब हमारे देश को जानबूझ के 70 साल में गरीब रखा गया।
इसका मतलब जानबूझ के हमारे देश को सत्तर साल में अशिक्षित रखा गया। ऐसा क्यों हुआ कि जो जापान सेकेंड वर्ल्ड वॉर में ध्वस्त हो चुका था, बर्बाद हो चुका था, आज सत्तर साल के बाद हमसे कहीं आगे चला गया? ऐसा क्यों हुआ कि सिंगापुर जो उन्नीस में आजाद हुआ, आज हमारे हमारे बाद आजाद हुआ, आज हमसे कहीं आगे चला गया? जर्मनी जो बिल्कुल बर्बाद हो गया था, आज हमसे कहीं आगे चला गया। आज अगर पांच साल के अंदर दिल्ली सरकार स्कूल अच्छे कर सकती है, अस्पताल अच्छे कर सकती है, सड़क अच्छी कर सकती है, 24 घंटे बिजली दे सकती है, दिल्ली के अंदर दे सकते हैं, तो पूरे देश में भी हो सकता है। फिर ये हमें जानबूझ के गरीब रखा गया, जानबूझ के इस देश को पिछड़ा रखा गया दोस्तों। क्यों? क्योंकि राजनीति खराब थी, भ्रष्टाचार की राजनीति थी। अब आप लोगों ने पांच साल पहले चमत्कार करके दिखाया था। आप लोगों ने दोनों पार्टियों को उखाड़ फेंका और एक नई पार्टी को, ईमानदार पार्टी को, ईमानदार राजनीति को आप लोगों ने शुरू किया था। आज उसी का चमत्कार पूरा देश देख रहा है दोस्तों। अब इस विकास को रुकने मत देना। आपने जो ये दिल्ली के विकास की गाड़ी शुरू करी है, दिल्ली में आज सौ की स्पीड पे गाड़ी चल रही है विकास की। अब चुनाव के अंदर ब्रेक मत लगा देना, एक्सेलरेटर पे पैर रखना और इसको 200 की स्पीड पे आगे चला देना। भारत माता की।
रोशनी चारों तरफ बिखरी हुई है, हर पल तपकर हो गए प्रखर, दीप सा उजाला फैलाना निरंतर। सम्मान जब दिल में होता है तभी लफ्ज जबान तक आते आते हैं। आपके कार्यों ने ये साबित कर दिया है कि आप सच्चे सम्मान के काबिल हैं। इतने कम समय में और इतनी अड़चनों के बावजूद शिक्षा एवं स्वास्थ्य के क्षेत्र में आया सकारात्मक परिवर्तन न केवल सराहनीय है बल्कि अभूत।